Radhe Radhe my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। और हम पहुंच चुके हैं एक फंक्शन में जो कि एनिवर्सरी फंक्शन है और पचासवीं जो है एनिवर्सरी मनाई जा रही है उनकी। ये मेरी बुआ जी के जो है भांजे और उनकी बहू हैं। तो मेरी बुआ जी जो है बहुत काफ़ी छोटी है क्योंकि कई भाई हैं इनके, तो सबसे बड़ी बुआ जी थी वो, उनके बेटे हैं। तो ये वहाँ पे हम पहुँच चुके हैं, बुआ जी फूफा जी सब लोग आ चुके हैं, भाई भाभी सब सभी आ चुके हैं। और उनके बाद ही मैं पहुँची थी क्योंकि पहले वो पहुँच गए ना, तभी मैं पहुँची यहाँ पर। तो फंक्शन जो है शुरू हो चुका है और यहाँ पर देखो मेरा भाई भी खड़ा हुआ है, मतलब इंतज़ार कर रहा है, वो फ़ोन कर रहा था कि आ जाओ दीदी आ जाओ। और यहाँ पे बहुत ही अच्छा फंक्शन चल रहा है जो कि ये जो एनिवर्सरी है उनकी दोनों बहू हैं, उन्होंने बहुत अच्छे से डांस किया और, और बहुत अच्छे से सारे प्रोग्राम मतलब बहुत अच्छे से किए। तो बच्चे आजकल जो है अच्छे से तैयारी कर लेते हैं क्योंकि एनिवर्सरी वगैरह बच्चे ही मनाते हैं ज़्यादातर। तो इनके बच्चों ने भी, बहू बेटे सभी और बेटियां सबने मिलकर ही जो है बहुत अच्छा जो है फंक्शन किया है। यहाँ पर मेरी बुआ जी और मैं भी बैठी हुई हूँ और हम सब मतलब डांस देख रहे हैं क्योंकि काफ़ी अच्छा जो है सभी ने बहुत अच्छे से तैयारी की हुई थी। मतलब जो डांस वगैरह है ना, सबने, उनकी बेटियों ने, बच्चों ने, सबने बहुत अच्छे से एंजॉय किया, खूब अच्छे से। और यहाँ पर जो है पार्टी भी बहुत अच्छे से हो रही है। और ये दोनों बहन भाई भी यहाँ पर आ चुके हैं, ये बाद में आए थे, मैं पहले ही आ गई थी। तो इनका खाना चल रहा है मामा के साथ में और खाना पीना खा के ये तो जल्दी निकल गए थे दोनों। और हम लोग काफ़ी देर रुके, मैं और प्रांशु, तो यहाँ पर क्योंकि हमें आने नहीं दिया वहाँ से। और यहाँ पे जो है एनिवर्सरी का मतलब केक वगैरह जो होता है वो सब हो रहा है। तो ये देखने के लिए मेरी फ्रेंड भी हैं, तो उन्होंने फिर बोला कि देख कर ही जाना पूरा रुक कर। तो फिर हम लोग आराम से रुके वहाँ पर और बहुत अच्छे से किया जो मतलब दोनों ने रिंग पहनाई गई एक दूसरे को और माला वगैरह डाली, तो बहुत अच्छा लगा। जब बच्चे कुछ करते हैं ना माँ बाप के लिए तो बहुत ही खुशी होती है। इनकी खुशी जो है आप लोग देख पा रहे होंगे चेहरे पर, क्योंकि होता है ना, और सारे इनके बच्चे ही खड़े हुए हैं यहाँ पर, भाई के बच्चे, कुछ अपने बच्चे, तो इस तरीके से जो है बहुत अच्छे से प्रोग्राम हुआ वहाँ पर। और अब हम चल दिए हैं घर के लिए क्योंकि बुआ जी को भी निकलना है, काफ़ी देर हो चुकी थी। बुआ जी, फूफा जी, भाई भाभी सब लोग आए हुए थे तो उनको भी निकलना है और हम भी उन्हीं के साथ हम इधर आ जाएंगे और वो अपना घर चले जाएंगे। तो चलिए गुड नाइट, अब मिलते हैं कल मॉर्निंग में। Good morning. तो यहाँ पर चल रहा है हमारा सुबह सुबह नाश्ता, <laughs> मतलब बन रहा है। तो नाश्ते में मैं बना रही हूँ चीला, जो कि चीला मैं आलू वाला नहीं, मतलब ऐसे नहीं बनाया मैंने, आलू जो है अंदर कद्दूकस करके उसमें आलू वगैरह डाल के, प्याज आलू इस तरीके से। और आप लोगों ने देखा होगा प्रांशु जो है आ चुका है, तो उसको जो है सुबह सुबह ये चीला वगैरह वैसे मेरे घर में नहीं बनता है, बड़े बड़े दोनों को इतना नहीं पसंद है, उसको ज़्यादा पसंद है सुबह को कि मतलब चीला दे दो या कुछ भी, जैसे पोहा वगैरह कुछ भी बनाओ।
बैठे हैं खाने वाले भैया, ये भी बैठे हैं इधर खाने वाले, सब खाने की राह देख रहे हैं। देखो निगाह गाड़े बैठे हैं।
आते ही टूट पड़ना है।
यस, तू तो सुंदर सा लग रहा है, तू भी सही लग रहा है यार।
और अभी नाश्ता वास्ता करने के बाद में अब मिल रही हूँ आपसे दोपहर के टाइम, जब तक कि खाना वगैरह सब कुछ हो चुका है, काफ़ी सारा काम हो गया था, बहुत ज़्यादा काम हो गया था, जो कि प्रांशु नहीं था ना यहाँ पर, तो उसके जो है वो बैग लाया था अपना पूरा भर के, काफ़ी सारे कपड़े थे तो वो धोए मैंने बहुत देर तक, तो फिर कोई ब्लॉगिंग नहीं हुई। और अब जो है दोपहर में मैं बैठ चुकी हूँ यहाँ पर प्रेस करने के लिए, जो कि बच्चे भी बैठे हुए हैं मेरे पास में और बच्चे जो है यहाँ पर बातें कर रहे हैं। तो मैंने सोचा मैं अपना काम भी ख़त्म कर लेती हूँ, क्योंकि करना तो मुझे ही है ना, तो मुझे लगता है कि इस काम को भी जल्दी से करके रख देते हैं, क्योंकि का क्योंकि कपड़े जब धोते हैं ना उसी टाइम अगर प्रेस कर दो तब तो और आसानी से हो जाती है, नहीं तो वो जैसे हम रख देते हैं ना कपड़ों को उठाकर तो फिर तय बनी की बनी मतलब निशान से रह जाते हैं, तो वो काफ़ी टाइम लगता है उसमें प्रेस करने में। तो इस वजह से मैं जो है साथ ही साथ लग चुकी हूँ, क्योंकि शर्ट में ज़्यादा दिक्कत आती है इस तरीके से, पैंट वगैरह पे तो हो जाती है, लेकिन शर्ट जो है थोड़ी सी जब तक मतलब हल्की सी गीली गीली सी रहती है ना उस टाइम पर अगर हम प्रेस करें तो फिर जल्दी हो जाती है। तो मैं बहुत सारे कपड़े थे इसलिए मैंने कहा मैं इस काम को ख़त्म कर लेती हूँ बैठे बैठे, क्योंकि यहाँ पर बच्चों से बातें तो चल ही रही हैं, बातें करते करते ना काम भी आसानी से हो जाते हैं, क्योंकि अगर हम अकेले बैठ के काम करते हैं ना तो बहुत ज़्यादा बोरियत सी होने लगती है, और जब हम बातें करते रहते हैं ना तो फिर जो है काम आसानी से हो जाते हैं। तो वही मैं मैं भी लग चुकी हूँ, क्योंकि काम ख़त्म करके रख देती हूँ जब भी ज़रूरत होती है ना, तो कम से कम वैसे भी फैले कपड़े मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, जैसे कि एक जगह कपड़े रख देते हैं ना ढेर के, कल धो लेंगे परसों धो लेंगे, वो मुझे बिल्कुल भी आदत नहीं है। मुझे लगता है कि जब हमें ही काम करना तो फिर इस चीज़ में मतलब देर क्यों, तो मुझे तुरंत की तुरंत लगता है कि ये काम भी ख़त्म कर देती हूँ, वो काम भी। जबकि मुझे जो है कभी-कभी बच्चे भी बोलते हैं कि एक साथ काम फैला लेती हूँ, बहुत ज़्यादा काम फैला लेती हूँ, लेकिन मैं कर लेती हूँ। तो मुझे लगता है ये भी ख़त्म करके रख दूँ, है ना। तो लग चुकी हूँ अपने काम में। और अभी जो है मैंने एक वीडियो वीडियो नहीं मतलब वीडियो तो अभी आज ही जा रही है, इसमें आगे आप लोगों ने देखी होगी, लेकिन जो फ़ोटो वगैरह शेयर किए थे मैंने कुछ इंस्टाग्राम पर और व्हाट्सअप पर भी शेयर किए, तो कुछ जो पर्सनल जानने वाले हैं उनके मैसेज भी आए, क्योंकि मैंने बहू रानी का फ़ोटो वगैरह डाला था ना, तो उसमें मुझसे पूछा किसकी किसका फ़ोटो है, किसकी बहू है, क्या है। तो वो मैं आगे आने वाली वीडियो में ज़रूर से शेयर करूँगी, आप लोग आने वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा, तो सब कुछ क्लियर करूँगी उसमें। तो आज की वीडियो को मैं यहीं पर एंड करूँगी, मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा, और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करना मत भूलिएगा, क्योंकि जब भी मैं वीडियोस आप लोगों से शेयर करूँगी तब आप लोगों को नोटिफिकेशन जो है टाइम पर मिल जाएगी। तो इस वजह से जो है वीडियो ज़रूर देखिएगा और अपना ध्यान रखिए और अपनी फैमिली का भी खूब सारा ध्यान रखिए, क्योंकि आजकल जो है मौसम ख़राब होने की वजह से जो है बीमारी फैल रही है, जो कि उल्टी दस्त वगैरह इस तरीके की चीज़ें चल रही हैं। तो बाय।